बेबी बड़ी हिम्मत से अपने पिता के ना रहते हुए भी अंधी माँ की देखभाल करते हुए रेलवे स्टेशन पर अपने छोटे से भाई को साथ में लिए फ्रेंच फ्राइज बेचकर अच्छे पैसे कमा रही थी। सुबह से शाम तक बिना खाए पिए भी काम किया करती थी। खुद भले ही ना खाती पर अपने भाई को समय समय पर खाना दिया करती। इस तरह पैसे कमाकर अपनी माँ के आंखों का ऑपरेशन करवाना था उसे। यूं जब दिन बीत रहे थे तब माँ ने एक दिन कहा, बेटा बेबी, तुम इतनी मेहनत कर रही हो, तुम्हें देखकर मुझे बहुत बुरा लगता है। पढ़ाई करने की उम्र में तुम इतनी मेहनत कर रही हो, मुझे अच्छा नहीं लगता। उस पर बेबी ने कहा, माँ आप चिंता मत करो, सब ठीक हो जाएगा। एक बार आपकी आंखों का ऑपरेशन हो जाए तो आप व्यापार कर सकती हो और मैं और भाई स्कूल जाया करेंगे। इस पर माँ ने भी हामी भरी। बेबी अपने भाई को लिए रेलवे स्टेशन जाकर अपना व्यापार शुरू करती है। इतने में एक आदमी वहां पर आया और उससे कहने लगा,
हे लड़की, मुझे जल्दी से दस फ्रेंच फ्राइज पैक करके देना।
उस आदमी के पूछने पर बेबी ने तुरंत सारे पैक करके उसे दे दिए। वो उसे लेकर बिना पैसे दिए जा रहा था। सुनिए, आपने मुझे पैसे नहीं दिए, पैसे दीजिए ना।
तुम मुझे जानती हो आखिर मैं कौन हूँ? इस गांव का नामी गुंडा, मुझसे पैसे मांगोगी?
ऐसा कहकर गुस्से से उस बच्चे को गिरा दिया। वो बच्चा रोने लगा। तब बेबी ने कहा, भाई तुझे कुछ हुआ नहीं ना? अपने भाई को लिए वो रोने लगी। तब उस आदमी ने कहा,
मुझसे जबान लड़ाओगी तो यही होगा।
ऐसे कहकर प्लेटफॉर्म पर रहे उस ठेले को गिरा देता है। उसका सारा सामान तितर बितर कर वहां से चला जाता है। बेबी बहुत रोने लगी थी। आस-पास खड़े लोग उसे देख रहे थे, पर कोई भी कुछ करने की हिम्मत नहीं रख रहा था क्योंकि वो बहुत बड़ा गुंडा था। बेबी बड़ी दुखी होकर अपने भाई को लिए घर लौटी। अपने माँ को सारी बात बताकर वो बहुत दुखी हो रही थी। माँ भी उदास होकर बोली, ऐसे लोगों से भला पंगा क्यों लेना बेटा, छोड़ दे, अगर तुझे कुछ हो जाता तो मैं क्या करती। वो नन्हा सा बच्चा बहुत देर से रोए ही जा रहा था। उस डर से उस नन्हे से बच्चे को बुखार चढ़ गया था। बेबी ने रात सारी जागकर हर दो घंटे में उसे दवाई देते हुए उसकी देखभाल कर रही थी। अपने भाई के पूरी तरह से ठीक होने तक दो दिन बेबी काम पर नहीं गई। दो दिन के बाद अपने भाई को साथ लिए फिर से वो काम पर निकली। जब बेबी वहां पर अपना काम कर रही थी तब उसने देखा उस गुंडे के पीछे एक आदमी लगा हुआ था। दौड़ते हुए उन दोनों ने बेबी के ठेले को गिरा दिया। फिर से बेबी का बहुत नुकसान हुआ।
दो दिन बाद आज आई थी, आज भी नुकसान ही हुआ। वो आदमी गुंडे को छुरा भोंककर वहां से भाग गया। वो गुंडा नीचे गिरकर चिल्ला रहा था,
हाय, कोई मुझे बचाओ, कोई मुझे बचाओ।
यूं मदद की गुहार लगाने लगा, पर आसपास के लोगों ने देखते हुए भी कुछ न किया। कोई भी उसकी सहायता नहीं कर रहा था। उनमें से एक ने कहा, किसी को इसकी मदद करने की जरूरत नहीं, आज से गांव की पीड़ा ही खत्म हो जाएगी। यूं सभी बात कर रहे थे। वो बहुत दर्द में था।
मुझे कोई बचाइए।
यूं वो चीखने लगा। भला तुम्हारी क्यों मदद करे? तुमने कईयों के साथ अन्याय किया है, उनका जीना हराम कर दिया है। हर दिन मर मर के जी रहे हैं, तुम्हारे जैसे का मरना कोई बड़ी बात नहीं। ऐसे सभी उसे कटु बात करने लगे। तब बेबी ने कहा, आप सब ऐसी बातें क्यों कर रहे हो? उसने जो किया वो गलत जरूर था, लेकिन उसे यूं मरते हुए देखना हमारी भी तो गलती होगी। चलिए कोई इनकी मदद कीजिए। पर कोई भी मदद के लिए तैयार नहीं था। बेबी उसे बड़े ही ध्यान से हॉस्पिटल ले जाती है। डॉक्टर रमा ने कहा, बेटा तुम इसे यहाँ पर क्यों ले आई हो? ये बहुत खतरनाक गुंडा है, नामी गुंडा। ऐसे इंसान का मैं इलाज करूं? कतई नहीं। तब बेबी ने कहा, डॉक्टर जी आप ऐसा मत कहिए, जीवन दान करने वाले ही जीवन ना देने की बात करें तो कैसे होगा? इलाज जल्दी शुरू कीजिए वरना वो मर जाएगा। मैं एक इंसानियत के तौर पर डॉक्टर के नाम पे धब्बा न लगे इसलिए इसका इलाज करती हूँ। फिर डॉक्टर ने उसके ऑपरेशन की तैयारी की। दो दिनों के बाद उसे होश आया। उसे अंदर ही अंदर बहुत पछतावा हो रहा था।
जब मैं मरने वाला था तब किसी ने मेरी सहायता नहीं की। इसका ये मतलब हुआ कि मैं बहुत ही दुष्ट इंसान हूँ। जिस लड़की का मैंने नुकसान किया था उसी लड़की ने मुझे यहाँ तक पहुँचाया। जिस डॉक्टर को प्यार में धोखा दिया था उसी ने मेरा ऑपरेशन किया। इन दोनों के साथ मैंने बहुत गलत किया, फिर भी इन्होंने ही मेरी मदद की। उनमें और मुझ में बहुत फर्क है।
यूं सोचकर वो बहुत दुखी हो रहा था। इतने में बेबी कुछ फल लेकर उसके पास आई। अंकल, अभी आपको कैसा लग रहा है?
बेटा, मैं ठीक हूँ। उस दिन मैंने बहुत गलत बर्ताव किया था, फिर भी तुमने मेरा इलाज करवाया। तुम्हारे इस बड़े दिल ने मुझे बदल दिया है। मुझे माफ कर दो बच्चा।
ये कहकर वो दुखी हो रहा था। तभी डॉक्टर वहां पर आई। ये अच्छी बात है कि तुम्हें अपनी गलती का पछतावा है। कम से कम अब अच्छी जिंदगी जीकर अपना अच्छा नाम बनाओ। धोखे से लिए हुए पैसे वापस लौटा दो। अब कम से कम इंसानियत से रहो। इस तरह उसे समझाने लगी। वो आदमी भी मान गया। कुछ ही दिनों में धोखे से लिए सारे पैसे उसने लौटा दिए और बेबी के माँ के आंखों का ऑपरेशन भी करवाया। बेबी और उसके भाई को स्कूल में भर्ती कराया। रेलवे स्टेशन पर वो और बेबी की माँ साथ में व्यापार करने लगे। उनका ये व्यापार बहुत अच्छे से चलने लगा। अब गांव में उसका सबके बीच अच्छा नाम होने लगा था।
वो बड़ा बिजनेसमैन बना और उस डॉक्टर के साथ उसने शादी रचा ली। तब से सभी बहुत खुशी से रहने लगे। केशवपुर नाम के गांव में मीना और बिट्टू नाम के अनाथ बच्चे रहते थे। बिट्टू अभी बहुत छोटा था। बिट्टू को चुप कराने के लिए मीना को दूध चाहिए था, पर दूध खरीदने के लिए मीना के पास पैसे नहीं थे। बिट्टू बिना चुप हुए लगातार हिचकियां लेते हुए रोए जा रहा था। भूख से रो रहे अपने भाई बिट्टू को देखकर मीना भी अपने आंसू रोक नहीं पाई। बिट्टू, तेरे भूख का दर्द मैं समझ सकती हूँ, पर मैं तेरे लिए कुछ नहीं कर सकती। मेरी समझ में नहीं आता कि मैं क्या करूँ। तू भूख से इतना रो रहा है तो मुझे भी रोना आ रहा है। इस तरह असहाय होकर कहने लगी, पर बिट्टू अब भी जोर जोर से रोए जा रहा था। मीना ने खुद को संभाला, अपने आंसू पोंछकर अपने भाई बिट्टू को गोद में लिए किसी से मदद मांगने की सोचकर बस स्टॉप पर चली गई। पर बस स्टॉप पर कोई नहीं था। वहां से निकलकर वो कुछ और दूर जाने लगी। तब देखा सामने से शक्कर की मिठाई बेचने वाला आ रहा था। अंकल अंकल, मुझे दस रुपए दे दीजिए ना, मैं किसी तरह फिर से लौटा दूंगी। मेरे बिट्टू को बहुत भूख लगी है, उसके लिए दूध लेना है। मुझ पर दया करो, दस रुपए दे दो। अगर आपको ऐसा लग रहा हो कि मैं वापस नहीं दूंगी तो आप मुझसे कोई काम करवा लो, तब तक आप मेरे बिट्टू को संभाल लेना। रोते हुए अपने भाई को उठाकर इस तरह काम के लिए पूछ रही मीना को देखकर सोनू ने उसकी सहायता करने की सोची। सोनू ने तुरंत अपने जेब से पैसे निकालकर मीना को दिए।
बेटा, पहले तुम जाओ और अपने भाई को इस पैसे से दूध पिला दो। तुम भी कुछ खा लेना और हाँ, तुम्हें पैसे लौटाने की जरूरत नहीं।
सोनू की कही बात सुन मीना ने कहा, नहीं, मुझे इतने पैसों की जरूरत नहीं, सिर्फ भाई के दूध के लिए चाहिए।
ठीक है, जितने पैसे मैंने दिए उतने में तुम उसे जितने भी दिन दूध पिला सको पिला देना।
ये दो दिन तक तो चल जाएंगे अंकल।
फिर जब दो दिन के बाद वो फिर से रोएगा तब क्या करोगी?
और क्या कर सकती हूँ, आप जैसे किसी दिलदार इंसान से मदद मांग लूंगी। उन्होंने अपने बड़े दिल से अगर मुझे पैसे दिए तो मैं भाई को दूध पिला दूंगी।
बेटा सुनो, आज से मैं ये मिठाई तुम्हें बेचने दूंगा। तुम इन्हें ले जाकर बेचना। एक एक पैकेट को दस रुपए में बेचना। हर पैकेट के दो रुपए तुम मुझे दे देना और बाकी आठ रुपए अपने पास रख लेना। ऐसे तुम जितने पैकेट्स बेचोगी उतने पैसे तुम्हें मिलेंगे। इस तरह आए इन पैसों से तुम अपने भाई के लिए दूध ले सकती हो।
उस मिठाई वाले की बातें मीना सुन रही थी। तब सोनू ने फिर से कहा,
किसी के सामने तुम्हें हाथ फैलाने की जरूरत नहीं रहेगी तब, और साथ ही साथ तुम्हें भूखे रहने की भी जरूरत नहीं पड़ेगी। तो बोलो बेटा, क्या करोगी? ऐसे भूखे रहोगी या इस तरह मिठाई बेचकर कुछ ना कुछ कमाकर अपनी जिंदगी बिताओगी?
आपने जैसे कहा वैसे करूँगी। ऐसा कहकर मीना ने सोनू से पैसे लिए और पास वाले होटल जाकर अपने भाई के लिए दूध और खुद के लिए नाश्ता लेकर वापस सोनू के पास आई। अपने भाई को उसने दूध दिया और खुद भी नाश्ता करने लगी। उसके बाद एक तरफ अपने भाई बिट्टू को उठाकर दूसरे हाथ में सोनू की दी हुई मिठाई लेकर वो उसी दिन से काम पर लग गई। शक्कर की मिठाई बच्चों, शक्कर की मिठाई। यूं आवाज लगाकर वो गली गली घूमने लगी, पर बहुत घूमने और आवाज लगाने के बाद भी बहुत कम मिठाई बिकी। सड़क पर सामने से आते हुए एक आदमी के पास मीना वो मिठाई लेकर चली गई। अंकल अंकल, ये मिठाई ले लो।
ये मिठाई खाने के लिए मैं कोई छोटा बच्चा थोड़ी ना हूँ।
मेरा भाई भूख से तिलमिला रहा है, उसके लिए मुझे दूध लेना है। एक चीनी की मिठाई ले लीजिए ना।
ये अच्छा है, तुम्हारा भाई अगर दूध के लिए रो रहा है तो भला मैं चीनी की मिठाई क्यों लूं? पैसे क्या पेड़ पर उगते हैं? जाओ जाओ यहाँ से।
अंकल ऐसा मत कहिए ना, छोटा सा बच्चा है, दूध के लिए रो रहा है।
उसे भूख लगी है तो उसे उसके माँ के पास ले जाओ। इसके लिए भला मैं चीनी की मिठाई क्यों लूं?
मीना के कई बार विनती करने पर भी उसने चीनी की मिठाई नहीं ली। अंधेरा हो चला था। मीना वापस सोनू के पास लौटी। दिन भर घूमने के बाद भी एक या दो पैकेट ही बिक पाए हैं। ऐसे तो बहुत कम पैसे कमा पाऊंगी। भाई के दूध के लिए काफी नहीं होंगे और ऐसे ही रहा तो मैं नहीं बेच पाऊंगी।
बेचने का मतलब ये नहीं कि तुम जहाँ चाहो वहाँ बेच सको। जहाँ लोगों की बहुत भीड़ हो वहाँ पर जाना चाहिए। स्कूल, बस स्टॉप या रेलवे स्टेशन पर लोगों की बहुत भीड़ होती है। आज एक दिन मेरे कहे मुताबिक तुम जाकर देखो, अगर आज भी तुम्हारी मिठाइयाँ नहीं बिकी तो कल हम तुम्हारे लिए कोई और काम देखेंगे।
अगली सुबह सोनू के कहे मुताबिक मीना चीनी की मिठाई लेकर रेलवे स्टेशन पहुंची। अपने बिट्टू को गोदी में लिए लोगों को आवाज देने लगी, चीनी की मिठाई, चीनी की मिठाई, केवल दस रुपए में चीनी की मिठाई। इस तरह वहां घूमते घूमते वो मिठाई बेचने लगी। बस कुछ ही समय में सारी चीनी की मिठाई बिक गई। इस तरह सारी मिठाइयाँ बिक जाने के बाद खुशी खुशी वो सोनू के पास लौटी। जितना उसका हिस्सा था उतने पैसे उसने ले लिए। इस तरह हर रोज चीनी की मिठाई बेचते हुए अपने बिट्टू का वो ध्यान रखते हुए अपना जीवन बिता रही थी।